देश के उत्तर पश्चिमी भाग में अत्यधिक वर्षा से तबाही है तो पूर्वी हिस्से में सूखे की स्थिति है। देश का एक तिहाई हिस्सा सूखे की ओर बढ़ रहा है। सबसे अधिक बुरा हाल उपजाऊ माने जाने वाले गंगा के मैदानी क्षेत्र का है, जहां धान की रोपाई बहुत पीछे चल रही है। दक्षिण बिहार के जिलों में अभी 15% भी रोपाई नहीं हो पाई है। पूर्वी प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और बंगाल को वर्षा का बेसब्री से इंतजार है। हालांकि राष्ट्रीय स्तर पर पिछले वर्ष की तुलना में धान की रोपाई 21 जुलाई तक 4.73 लाख हेक्टेयर में ज्यादा हो चुकी है। फिर भी देश के लगभग 200 जिलों में कम एवं सामान्य वर्षा की स्थिति है। धान की खेती को पानी की ज्यादा जरूरत होती है। मौसम का आकलन करने वाली एजेंसियों की रिपोर्ट निराश करने वाली है। सामान्य तौर पर जुलाई में ही धान की रोपाई होती है। पंजाब, हिमाचल और हरियाणा में थोड़ा पहले हो जाती है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पूर्वी उत्तर प्रदेश के लगभग 31 जिलों में, बिहार और झारखंड समेत उत्तर पूर्व के 6 राज्यों में वर्षा की गतिविधियां इस पूरे महीने तेज नहीं होने जा रही हैं। रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के 31 जिलों में जुलाई में 60% से कम वर्षा हुई है। 7 जिलों में 40% से भी कम है। बिहार में जुलाई में अभी तक औसत से 40% कम और झारखंड में 45% वर्षा कम हो पाई है। मौसम विभाग का कहना है कि जुलाई के शेष दिनों में जहां तहां छुटपुट वर्षा हो सकती है। वहीं पाकिस्तान के पूर्वी हिस्से में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने से गुजरात एवं राजस्थान को वर्षा हो सकती है। इसका असर दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में भी देखा जा सकेगा। वर्षा के असमय और असामान्य वितरण के चलते कहीं ज्यादा तो कहीं कम रोपाई हुई है। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार देश में 31 जुलाई तक 180.20 लाख हेक्टेयर में रोपाई हो चुकी है, जो पिछले वर्ष की तुलना में 4.73 लाख हेक्टेयर ज्यादा है। पिछले वर्ष इसी अवधि में 175.47 लाख हेक्टेयर धान की रोपाई हो पाई थी। असमानता की स्थिति यह भी है कि उत्तर प्रदेश एवं बिहार के आधे हिस्से में ज्यादा तो शेष में कम रोपाई हो पाई है। उत्तर प्रदेश में औसतन 4.7 लाख हेक्टेयर और बिहार में 47% में धान की रोपाई की जा चुकी है। सच यह भी है कि बिहार के प्रमंडलों में आंकड़ा 15% से आगे नहीं बढ़ पाया है। भागलपुर में मात्र 5%, मगध में 11, मुंगेर में 14% रोपाई हो पाई है, जबकि पूर्णिया में 95% रोपाई हो चुकी है। झारखंड में भी पिछले वर्ष की तुलना में अभी तक 6% कम रोपाई हो पाई है। Bureau report, Prabhat Khabar, UP.
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।